एक पैंसठ साल का बाप अपनी ही बेटी के साथ अश्लील हरकतें करता पकड़ा गया। ये सुनकर आप हैरान हो गए होंगे कि आखिर कोई बाप अपनी ही बेटी के साथ ऐसा कैसे कर सकता है। बाप अपनी बेटी से मिलने के लिए बिहार से दिल्ली गया था, जहां उसने अपनी बेटी के साथ अश्लील हरकतें की, जिसके बाद बेटी ने बाप की अश्लील हरकतों की शिकायत अपने भाई और पति से की, जिसके बाद दोनों ने मिलकर ये सारी बातें पुलिस को बताई है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। बाप बेटी के रिश्ते को शर्मसार करने वाली ये घटना दिल्ली से आई है, जहां बिहार के खगड़िया का रहने वाला पैंसठ साल का बूढ़ा बाप अपनी बेटी से मिलने उसके ससुराल दिल्ली पहुंचा था। लेकिन जब एक दिन बेटी अपने पति के साथ सो रही थी तो बाप बेटी को आवाज देकर अपने कमरे में बुलाया और आसाराम बापू की कहानियां सुनाने लगा। बेटी आसाराम की कहानी सुन रही थी कि बीच में बाप ने गंदी हरकतें करनी शुरू कर दी। बेटी ने शिकायत करते समय बताया कि उस समय मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है, मुझे ये भी समझ नहीं आ रहा था कि उस समय मैं क्या करूं। इसके बाद मैंने ये सारी बातें अपने पति और भाई को बताई, जिसके बाद ही भाई और पति ने मिलकर पुलिस को बाप की शिकायत की। हालांकि ये मामला चार महीने पुराना है, लेकिन पुलिस ने अब जाकर इस कलयुग के बाप को गिरफ्तार करने के लिए कार्रवाई शुरू की है। बेटी ने पति और भाई को पिता की अश्लील हरकतों के बारे में बताया, जिसके बाद सभी ने मिलकर पुलिस से शिकायत की। पिता के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज करने के बाद ही वो दिल्ली से खगड़िया भाग गया। बुधवार को दिल्ली पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार करने के लिए खगड़िया के गोगरी पुलिस को सूचना दी, लेकिन वहां से भी आरोपी फरार हो गया। बेटी ने बताया कि वो मौजूदा समय में दिल्ली में अपने पति के साथ रहती है, जहां उसका बाप उससे मिलने आया था। लेकिन जब वो अपने पति के साथ सो रही थी तो उसके बाप ने उसे अपने कमरे में बुलाया और आसाराम बापू की कहानियां सुनाने लगा और अश्लील हरकतें करनी शुरू कर दी। जब मैंने इसका विरोध किया तो मुझे जबरदस्ती अपने बेड पर खींच लिया। उसके बाद गंदी हरकतें करने लगा। मैं वहां से किसी तरह भागी और सारी बातें अपने पति और भाई को बताई। परिजनों ने उसी रात बैठकर ये फैसला लिया कि आरोपी के खिलाफ पुलिस में शिकायत कर दी जाएगी। दिल्ली के टिगरी थाना में धारा तीन सौ चौवन के अपराध संख्या तीन सौ तैंतीस स्लैश बाईस का एक एफ आई आर दर्ज किया। इसको लेकर वीडियो भी सामने आया है, जिसमें उसका बेटा बाप से पूछ रहा है कि आपने ऐसा क्यों किया। इस पर आरोपी बाप बोल रहा है कि मैंने बहुत बड़ी गलती की है, इसकी सजा तो मुझे मिलनी चाहिए। अगर आप लोग मुझे छोड़ देंगे तो आसाराम बापू की पूजा करते हुए अकेले मैं अपना जीवन काट लूंगा। इस विषय में गोगरी थाना अध्यक्ष रंजीत कुमार ने बताया कि आरोपी पिता द्वारा अपनी ही बेटी के साथ अश्लील हरकत करने के मामले की सूचना दिल्ली पुलिस द्वारा दे दी गई है। पूरी पुलिस टीम मामले की जांच में जुटी है। इसको लेकर आगे जो भी अपडेट्स आएगा हम आपको बताएंगे। बाकी आप इस कलयुग के बाप की अश्लील हरकतों के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा और आगे की खबरों के लिए देखते रहिए Janta Junction. धन्यवाद।